Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
काला हिरण शिकार मामले में जोधपुर सेंट्रल जेल में सजा काट रहे बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान की जमानत याचिका पर शनिवार को सुनवाई पूरी हो गई है। अदालत ने इस मामले में सलमान खान को जमानत दे दी है। गुरुवार को जोधपुर की सीजीएम कोर्ट ने सलमान खान को 20 साल पुराने काले हिरण के शिकार से जुड़े मामले में दोषी करार देते हुए पाँच साल कैद की सजा और दस हजार रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई थी, जिसके बाद उन्हें कोर्ट से सीधे जोधपुर सेंट्रल जेल भेज दिया गया था। काला हिरण शिकार मामले में सलमान खान की जमानत पर कोर्ट में सुनवाई अब तक की सबसे भारी छूट रोलेक्स घड़ी में सत्तर परसेंट ऑफ लग्जरी पीक डैश अदालत इस मामले की अगली सुनवाई सात मई को करेगी। डैश सलमान खान शाम छह दशमलव तीन शून्य से सात दशमलव तीन शून्य बजे तक जेल से रिहा हो जाएंगे। डैश बताया जा रहा है कि पाँच दशमलव तीन शून्य तक सलमान खान कोर्ट के रिहाई के आदेश जारी हो जाएंगे और जेल को भेज दिए जाएंगे। डैश सलमान खान को जमानत तो मिल गई है, पर अब सवाल उठ रहा है कि क्या वो आज से जेल से बाहर आएंगे कि नहीं। डैश जेल में दो दिन रहने के बाद सलमान खान आएंगे बाहर। डैश पचास डैश पचास हजार रुपए के दो निजी मुचलके पर मिली जमानत। सलमान खान को दो जमानती मुचलके पर मिली जमानत। जेल प्रशासन ने कहा कि जेल के अंदर कोई सेल्फी और मोबाइल फोन की इजाजत नहीं है। जेल के अंदर कहीं से खाना नहीं आता है और जेल प्रशासन ही सलमान खान को खाना देता है। डैश सलमान के वकील ने कहा कि हाईकोर्ट उनके मुवक्किल को दो अन्य मामलों में बरी कर चुका है। कोर्ट ने कहा है कि यह साबित नहीं हो सकता कि चिंकरा को सलमान ने ही अपने लाइसेंस रिवॉल्वर से मारा था। डैश सलमान खान के वकील ने कहा कि गवाहों के बयान पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। डैश सलमान के वकील ने कहा कि पोस्टमार्टम के लिए हिरण की हड्डियां ही भेजी गई थीं। डैश अभियोजन पक्ष ने कहा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट से साफ हुआ था कि हिरणों की मौत गोली लगने से ही हुई थी।